खरगोन जिली की कपास मंडी प्रांगण में किसानों ने हंगामा उस समय खड़ा कर दिया जब व्यापारियों ने किसान की फसल को कम दाम पर खरीदना शुरू किया और किसानों का घुस्सा फूट पड़ा आपको बता दे की चार दिन की छुट्टी के बाद कपास मंडी में कपास की बंपर आवक रही और व्यापारियों ने विरिवत कपास बुली लगाना शुरू की इस दोरान लागत से कम दाम मिलने की बात पर किसानों का खुसा फूटा और विवाज शुरू हो गया वहीं दलबल के साथ पोलिस मौके पर पहुची और स्थितिको काबू में किया इदर किसानों ने व्यापारियों पर आरोप लगाया है कि लाखत कम दाम देकर देश की पालनहार को लुटा जा रहा है उदर वियापारियों ने किसानों को गलत साबित करने की बात पर शासन की मैंचा अनुरोब खरीदी करने की बात कही बारती नूस के लिए खरगों से रजाक खान की रिपाउड नहीं नहीं आप शेकिन करवालों आप कभी इंपेजिन में किसानों को की सरा प्यवा निकल जाए तो आप दोना चाह वो सजा मुझा क्या बोली लेगी आपकी शुब मतलब अच्छा कापास अच्छा कापास अच्छा कापास अच्छे माल का भाव तोड़ के 10-12 रुपे कम कर दिया है बीड को देखते हुए और उसके बाद ये जो मेरा कपास है मेरे दोस्त का है ये कपास कम से कम 5,000 के आसपास के रेट का है जिसको इनों में 3500 से बीड चालू करी और 3800 रुपे खतम कर दिया सर इसकी 10 रुपे किलो चुनाई है और एक बात और केना चाहूंगा कि सरकार केती की समर्थन मुल्या 5700 रुपे आज की तारीक में 5700 रुपे ये जो मंडी में वहान भी कर रहे हैं मुझे आकड़े तो नहीं पताए कि क्या है पर 15-20 वहानों पे मात रहे है क्या दो वहान सब्सक्राइब कर रहे हैं किसी मंडी में ले जाके वेचे क्या दूबई थोड़ी बेचेगा ये अर्ताली सोग घर से मंगा वा था कपार ये 3500 मंग रहे है वे अपारी जो हम्रे पास से लेगा गाव में भी वह के दूबई थोड़ी बेचेगा जाके माल वह भी किसी मंडी में जाके वेचेगा क्या नाम है आपका लोकेंद्र सोलंकी अपका देवेंद्र आदर हो सब्सक्राइब चल रही थी और हान मंडी 200 बेलगाडी पिकी है चार सुसर पान तो हान बिग्ड़त है दो किसान कास्ताकार दारू पिके आये हुए हैं उन्होंने ये नोटन की की गाली कलोज करी है कर लिए हम लोग ठोडिया होते वेपारी हैं और मंडी चालू कर दी है पुलिस के तो जवान अने का अग्यों लोग अने का मंडी चालू कर वही चाहिए वट आक्षान वेपिर उन्होंना हमा कर दारा। इस आधातर जार दो नचिश झार लागता हमें, मेरा खंदे को, आपने भादी के फोंडे का अगाच पाथन का भिला जाम। अबस्क्राब शब्सक्राइड नचो चीकल्ट एवर!